यहाँ पे हमें एक टेबल दी गई है जिसमें हमें मिसिंग वैल्यूज को फाइंड आउट करना है और यहाँ पर जो मेजरमेंट्स हैं वो दी गई हैं सेंटीमीटर में। तो चलिए इस टेबल का जो पार्ट नंबर वन है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो लेंथ है ना वो हमें दी गई है कितनी, फोर सेंटीमीटर। मैं यहाँ पे जो यूनिट है वो साथ साथ नहीं राइट करूँगा, लास्ट में हम राइट करेंगे जब हम इसका वॉल्यूम फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो देखिए ये लेंथ कितनी है इसकी, फोर सेंटीमीटर है और यहाँ पर जो ब्रेथ है वो दी गई है हमें कितनी, थ्री सेंटीमीटर, और जो हाइट है वो यहाँ पे दी गई है फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो वॉल्यूम जो है cuboid का वो क्या होता है, वो होता है length multiply breadth multiply height. यहाँ पे मैं राइट कर दूंगा लेंथ कितना है इसका फोर, ब्रेथ है थ्री और जो हाइट है वो है फाइव। तो मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो ये हो जाएगा फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। अभी देख लेते हैं इसका पार्ट नंबर टू। तो पार्ट नंबर टू में यहाँ पे जो लेंथ है वो हमें दी गई है ट्वेल्व और ब्रेथ है वो दी गई है नाइन, हाइट यहाँ पे दी गई है ट्वेल्व। तो इसका जो वॉल्यूम है वो निकाल लेते हैं। तो volume of cuboid का जो फॉर्मूला है वो होता है हमारे पास length multiply breadth multiply height. तो इधर जो लेंथ है वो है ट्वेल्व, ब्रेथ है नाइन और हाइट है यहाँ पे ट्वेल्व। तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जो रिजल्ट है वो आता है one two nine six centimetre cube. अभी देख लेते हैं इसका जो पार्ट नंबर थ्री है। तो पार्ट नंबर थ्री में हमें यहाँ पे क्या दिया गया है, जो लेंथ है इसकी वो है सिक्सटीन, ब्रेथ है यहाँ पे फोर्टीन और जो हाइट है वो है यहाँ पर एटीन। वॉल्यूम फाइंड आउट करना है तो volume of cuboid का जो फॉर्मूला है वो होता है length multiply breadth multiply height. तो लेंथ है यहाँ पे सिक्सटीन, ब्रेथ है फोर्टीन और जो हाइट है वो है एटीन। और जब इन तीनों को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ जाता है four zero three two centimetre cube. Next है इसका पार्ट नंबर फोर। तो पार्ट नंबर फोर में यहाँ पे लेंथ तो हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। इसकी ब्रेथ है ट्वेंटी एट और हाइट है यहाँ पे ट्वेंटी फोर और जो वॉल्यूम है वो हमें दिया गया है यहाँ पे टू सिक्स टू जीरो एट। हमें क्या निकालना है यहाँ पे, इसकी लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो cuboid में जो लेंथ निकालने का फॉर्मूला होता है ना वो क्या होता है, वो होता है कि हम वॉल्यूम को डिवाइड कर देते हैं किससे, जो इसकी डायमेंशन गिवन होती है। तो ये है यहाँ पे ब्रेथ और हाइट, तो ब्रेथ मल्टीप्लाई हाइट आ जाएगा अपॉन में, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, यहाँ पे वॉल्यूम राइट कर लेते हैं। तो ये है two six two zero eight and upon में ये है यहाँ पे ट्वेंटी एट मल्टीप्लाई ट्वेंटी फोर। तो चलिए डिवाइड कर लेते हैं इसको। तो यहाँ पे ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर एंड यहाँ पे ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व एट ज़ा नाइन्टी सिक्स और ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट, ये डिवाइड हो जाएगा। अभी इसको फिर डिवाइड कर लेते हैं हम टू से, तो ये टू वन ज़ा, ठीक है, जीरो टू नाइन ज़ा एटीन, टू टू ज़ा फोर। फिर इसको सेवन से कर लेते हैं तो ये सेवन फोर ज़ा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पे सेवन वन ज़ा सेवन एंड ये हो जाएगा यहाँ पे सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, ठीक है, एंड सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू। अब इसको कर लेते हैं तो सेवन वन फिफ्टी सिक्स आया ना ये यहाँ पे, ठीक है। अच्छा यहाँ पे ये सेवन फोर जा गया था, ठीक है, तो ये आ जाएगा कितना, फोर से कर लेंगे तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, तो ये आ जाएगा यहाँ पे कितना, थर्टी नाइन सेंटीमीटर, ठीक है। अभी हम देख लेते हैं इसका पार्ट नंबर फाइव। तो पार्ट नंबर फाइव में यहाँ पे जो लेंथ है वो हमें दी गई है कितनी, फोर्टी, ठीक है, और ब्रेथ यहाँ पे दी गई है कितनी, ट्वेंटी फोर, और volume यहाँ पे दिया गया है इसका टू फोर डबल ज़ीरो। हमें क्या निकालना है यहाँ पे इसका, हमें निकालना है हाइट। तो हाइट निकालने का जो फॉर्मूला होता है cuboid का वो क्या होता है, volume को डिवाइड कर देते हैं हम गिवन डायमेंशन। तो यहाँ पे ये लेंथ है और ब्रेथ है, तो लिख दूंगा मैं अपॉन में लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ। Volume है two four double zero and length है यहाँ पे फोर्टी और ब्रेथ है ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो कट कर लेते हैं इसको, तो ये हो जाएगा, देखो जीरो से जीरो कटा, यहाँ पे ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फोर कटा तो ये जीरो और बचा, टू टू ज़ा फोर, टू फाइव ज़ा टेन, तो ये आ जाएगा यहाँ पे फाइव अपॉन टू, ठीक है। तो फाइव अपॉन टू को जब हम डिवाइड करेंगे यहाँ पे तो ये कितना आ जाएगा, टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो जो इसकी हाइट है वो आ जाएगी यहाँ पे two point five centimetre. Part number six देखते हैं, चलिए। सिक्स में यहाँ पे जो लेंथ है वो है सिक्सटी और जो इसकी हाइट है वो यहाँ पे दी गई है फाइव और जो इसका volume है वो यहाँ पे दिया गया है फाइव फोर डबल जीरो, ठीक है। हमें करना क्या है यहाँ पे, हमें निकालना है इसका ब्रेथ निकालना है, ठीक है। तो ब्रेथ निकालने का फॉर्मूला क्या होता है cuboid का, ये होता है कि volume को डिवाइड कर देते हैं हम किससे, लेंथ और हाइट के मल्टीप्लाई से, ठीक है। यहाँ पे ये दिए गए हैं हमें, तो इन्हीं से डिवाइड करेंगे इसको। तो volume है five four double zero divide by sixty multiply five, तो कट कर लेते हैं, जीरो से जीरो गया, ये सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर और ये जीरो फाइव वन जा फाइव एट जा, तो इसकी जो ब्रेथ है वो आ गई हमारे पास एटीन सेंटीमीटर।